आपका असली मुकाबला केवल अपने आप से है अगर आप आज खुद को बीते कल से बहतर पाते हैं तो यह आपकी बड़ी जीत है गुड मॉनिंग फ्रेंड्स वेलकम टू ओनलाइन इस्डी पॉइंट दोस्तों आज 28 सगस और देखेंगे सारे करेंट अपर साथ ही काफी सारे एक्स्टा फैक्ट भी तो पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिएगा लास्ट में कोशन पूछोगो उसका एंसर आपको कमे वीडियो बिल्कुल फ्री में देख सकते हैं यदि आप चैनल पर पहले वार वीरकर चैनल के नीचे रेड़ क्लाइब सब्सक्राइब बेटनों को इसमें क्लिक कर दे साथ में जो वाल बेल आइकान इसको जरूर प्रेस कर दे ताक कि आपको डिली मॉनिंग में इसी टाइम आप्सन भी राइट है देखे उस्तों देश के विमानन और उर्जा चेत्र के लिए एक एतिहासिक दिन के रूब में भारत की पहली जैवीधन संचाले तुडान देहरा दून और दिल्ली की बीच की दूरी को तै करती हुई दिल्ली में उतरी है ठीक है इसके लाब दोस्त वायो जेट इधन मिसरन कसा संचालित थी ठीक है इसके लाब दोस्तों बता दें आपको कि जो इधन दक्षता को बढ़ाता है और जेट ट्रोफा फसल से बना हुआ है CSIR यानि Indian Institute of Petroleum IP IIP दोरा देहरा दोरा विक्षित किया गया है ठीक है इसके लाब आपको बता देग जो बरतवान भारत के उड्डियन मंत्राले में राज्यमंत्री है वो है जैंद सिनहा नागरीक उड्डियन मंत्री कौन है सुतनतर प्रोफा राज्यमंत्री है जैंद सिनह है यह फैक्ट आपको याद रख रहें बात करें दिल्ली की भारत की राजधानी और केंसाजित प्रदेश है वरतमान मुख्यमंत्री आप सब को पता अर्विंद के जरीवाल और यहां पर एक याद रखिएगा वरतमान जो राज उपर राज जेपाल है दिल्ली के वह अनि है वरतमान सीयम है त्रिवेंसिंग रावत और अपको बता देख उत्राखन का पूर्व नाम था उत्रांचल और यहां पर जो दो बांद बने हुए भागी रती वांद और टेहरी बांद यह कुश्चन पूछा आता है कि भागी रती बांद भारत कि सराज में से तो यह सी कटाई की उपिरोत के लिए इसके जो जनक थे दोस्तो प्रॉय वरन में चिपको अंदोलन के वों थे सुंदालाल भॉटा है कोशन पूछा थे चिपको उंदोलों के जनक कौन है सुंदालाल भॉटाने नस्का नेथित किया था चामोली जिले में 1973 में अंदोलन प्लाराम तो यह आप फैक्ट उत्राखंट के बारे मिदने याद रखिए कि एक्जाम में बहुत बार पूचा आता है। जैपूर आपको सब को बता है कि भारत की पिंक सिटीज को कहा जाता है जैपूर को गुलावी नगार और राजस्थान की राजधानी है वरतमान सीम राजस्थान की वसंदर राजे गवर्नर की बात करें तो है कल्यान सिंग और आपको बता दे कि राजस्थान भारत का क्षेत वड़ा राज जह यूपी और आपको वता देख प्रसासनी को अब इधाई राजधानी है लखना वो जब कि न्याइक राजधानी इलाहबाद और यूपी की जब भी बात आती तो यूपी से लेटेड एक क्वेशन पूछा आता है कि ताज महल जो तो आगरा मिसी थे सब को लेकिन एक क्वेशन बहुत इंबोडेंट है कि इसके वास्तुकार कौन थे ताज महल के दो थे ताद अहमद लाहौरी यह आप याद रखिएगा ठीक है और आपको बता देख भारत की प्रथम माईला स्चेम सुचेता कर प्लानी यूपी की थी ठीक है यूपी से थी भारत की पहली जय विधन संचालित फ्लाइट की सेर मुतरी है यह उतरी है दोस्तों दिल्ली में आपको कुछ और फैक्ट बता देता हूं जो एक्जामी पूछे आते हैं भारत की जो प्रथम परवाणू रेक्टर था वो था अपसरा ठीक है भारत का प्रथम परवाणू अधर था वो तारापूर ठीकर तारापूर प्रथम आन्विक के अंदर था ठीकर दोस्तों इसके लाभा एक फैक्ट आपको और बता रहता हूं प्रथम सोर सरोबर जय फिप्र ढोबर भुझ गुजरात में तो भारत पहली जय विधन सं सब्सक्राइब आपको कम्लीट करा दूँगा ठीक है वीडियो अच्छी लेगा दोस्तों प्लीज लाइक जरूर करिएगा आज टार्गेट पूरा के थे लेकिन काफी देर लगा दी थी प्लीज टार्गेट जरूर करिएगा दोस्तों होसला बढ़ाने के लिए और प्लीज सेर जरूर करिएगा इस वीडियो को चलिए अगला कोशन है नेक्स कोशन है अटल जी ने कहा पुस्तक के लेखक हैं ब्रिजंदर रही यानि ऑपसने राइट है देखे उस तों अटल जी ने कहा बिजेपी कुलपती और पूर्प्रधानमंत्री अटल विहारी बाश्वेई की किताबों से नविंताम है और इसे प्रधानमंत्री नेदमोदी के संदेश के साथ लौंज किया गया है आपको बता दे कि पुस्तक ब्रजंदर रही द्वारा लिखी तो संकलित है और यह जो ब्रजंद रही है दूर्दसन निर्माता और बरिष्ट पत्रकार है आपको ब पर आपको कुछ और इंपोर्टेंट में बुक्स के नाम बता देता हूं जो एक्जाम में जरूर पूछे जाएंगे बात करें यहां पर दोस्तों संजय बारू की इन्हों ने प्रसीद पुस्तक भी लिखी थी हाली में एक्सिडेंटल प्राइम मिनिस्टर एक्सिडेंटल किसकी लिखी पुस्तक है संजय बारू की बात करें मेरी काम की तो आप सो को पता है मेरी काम के बारे मेरी काम की परसीद पुस्तक भी हाली में ने लिखी अनब्रेकबल ठीक अनब्रेकबल किसकी पुस्तक है मेरी काम की बात करें के गिरी प्रकास की के गिरी प्रकास ने भी हाली में दो जो है तो death death of a city death of a city जो है तो so sorry दो death of city लिखी अमरिता पृितम ने coffee table जो है लिखी है किसने ke-giri प्रकास ने किया लिखी है coffee table जबकी अमरिता पृितम की लिखी पुस्टक है death of a city ठीक death of a city अमरिता पृतम ध्यान दीजिएगा और train to Pakistan ये शुक्वन सिंग की प्रसीद पुस्तक है इसके लावा दोस्तों अभी आपको बता दें एक और प्रसीद पुस्तक है हाली में जो है तो आजाद बच्पन की ओर ये कहलास सत्यार्थी की बहुत ही famous पुस्तक है इसके लावा एक्जाम बरियर्श प्राइमिनिस्टर नेंद मुदी द्वार लिखी बहुत ही famous पुक है एक्जाम बरियर्श इस स्पीकिंग टू पावर इस पेकिंग टू पावर पी जी दमरा की पुस्तक ठीक है इस स्पीकिंग टू पावर और दोस्तों यहां पर बता दिक दा कोईलेशन इयर्स नाइटीन नाइटी सिक्स टू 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 थाउजन ट्वैल प्रणा मुखर्जी द्वार लिखी द पुस्तक है टीक है गोल्डन हाउस यह पुस्तक है सल्मान रस्दी द्वारा यह प्रशित पुस्तक लिखी था हिलेरी क्लिंटन द्वारा तो जिदनी पुस्तक आपको बता रहा है रहा है 12-18 में काफ़ी चर्चित पुस्तक रही है ठीक है तो ये आप बिल्कुल याद रखिए कि playing it my way ये है सचिन तेंदुलकर की पुस्तक playing it my way और as a suitable boy के लेखा के विक्रम सेट ठीक असुटेबल वाई के लेखा का राइटर रे विक्रम सेट तो यह इतनी बुक्स आपको बता है तो नोट कर लीजिएगा एक्जाम में जरूर पूछी जाएगी ठीक है तो अटल जी ने कहा पुस्ता के लेखा कौन है इसका राइट एं देखें उस तो अंडर 20 जापान महिला राश्टी टीम ने फीफा अंडर 20 महिला विश्कप फ्रांस में जो हुआ था फाइनल में इस्पेन को हरा कर जो है तो इन्हों ने जीत हासिल कर ली है और आपको बता देख जापान ने फुटवाल लितिया से पहली वार अंडर 20 महि कर दास तसील वाल भी दिया गया है ठीक है और यहां पर आपको बता देए दोस्तों कि फ्रांस में इस ऐजन हुआ है और हम आपनेतर नेस्टनेशनल इंटरनेश्न थी फूटवाल एस्टेशीेशन इस्थापना वोई थीएए निन सो तीस में और फीफा की जो बरतमान अध्यक्ष है वो है गेवियनो इनफेंटिनो बरतमान अध्यक्ष है फीफा की स्थापना वह थी 1930 में फीफा का मुख्याल है दोस्तों हेटकॉर्टर है जियूरिक सुट्जा लेंड में ठीक है तो फीफा के बारे में आपको एफेक्ट पता होना च सस्थे हैं पूछा सकता है जापान क कॉपरा चार बढ़े दूअँठेश का जाता है यहाँ पर चार बड़े दूइप कौन से है दोस्तों होकाइडो सोफ्ण तनक एनशों चारन को का जाता है यहनँ कि सुरवे तो किस सूरिद्द को जाता है जापान comunidad टोक्यो में सिंज सा है वो है जापान ठीक एसिया का सरवाथिक जल्यान बनाने वाला देश है जापान तो यह आप याद रखिएगा तो किस टीम ने इतिहा से पहली बार फीफा अंडर ट्विंटी महिला वर्ल्डकोप किताब जीत लिया है यह जीत लिया दुस्तो जापान ने ठीक है चलिए हो जापान की करेंसी है एन ठीक है जापान की करेंसी एन चलिए अगले कोशन कि तरफ बढ़ते हैं अगला कोशन है Asia Society द्वारा Game Changer of the Year का पूरुषकार से की से सम्मानित किया गया है तो दोस्तों इसका right answer है Option B इंदिरा नुई को ठीक है देखे दोस्तों आपको बता दें कि पेपसिको की भारती मूल की CEO इंदिरा नुई को जो है तो वैस्विक सांस्कृतिक संगठन Asia Society द्वारा दुनिया भर में महिलाओं और लड़कियों के लिए अपनी ब्याओहारी को उभलब दिया मानवी रिकार्ड और उकालत की मानिता में Game Changer of the Year पूरुषकार से मानित किया जाएगा तो यह बहुत important question है ठीक है इसके लाबा दोस्तों दुनिया को अपने साथी नागरिकों को प्रेरित किया है ठीक है तो यह बहुत important question हो जाता है तो Asia Society द्वारा Game Changer of the Year का पूरुषकार से मानित किया जाएगा यह की जाएगा चंदा कोचर को वहीं दोस्तों बात करें इंदिरा नोई को वहीं बात करें दोस्तों यहां पर शिखा सर्मा की शिखा सर्मा की बरतमान में एक्सिस बैंक की CEO है ठीक एक्सिस बैंक की CEO है शिखा सर्मा एक्सिस बैंक की स्थापना उती चलिए तो अगले कोशन की तरफ बढ़ते हैं अगले कोशन दोस्तों भारती सहरों में श्वक्ष परिवान की सूची में कौन से सहर सीजस्थान पर है तो इसका राइड एंसर है आपसाने भोपाल देखे दोस्तों नई दिल्ली स्थीत थिंक टैंक सेंटर फॉर साइंस एंड एंवार्मेंट द्वारा भारत के 14 शहरों के आकड़ों का विशलेशन किया गया और यह जाचने के लिए भारत के शहरी आवादी के बड़े हिस्षे वाले कुछ शहर शुक्ष और कम कारवन गत्सील तक दोड़ में इस्थीत हैं आपको बता दिक भोपाल सहरी जनसंगयम स सबसे कम समागर उच्षारजन और उज्जा उपयों के लिए शीर्ष पर है और सारवजनिक परिवहना और पैदल यात्रा के उच्च उपयों के कारण कोलकाता 6 मेगा सिटी की बीच में सबसे कम उच्षार जित करता है ठीक है और आपको वतादेख अरवन जो है तो कम्यू पाल विजाबाड़ा चंडीगर और प्रति यात्रा उत्सरजन और उर्जा खपद में शीर्ष तीन राज्यें वह हैं कोलकाता मुंबई और भौपाल फस्ट नमर पर कोलकाता सेक्ट नमर मुंबई और थर्ड पर भौपाल तो भारती सहरों में स्वक्ष परिवान के सूच सिलंका के कोलंबो में जो तो छेत्र चुनाओ और लोकतंद की स्थिति पर चर्चा करने के लिए चौथे एसियन इलेक्टोरल स्टेकोल्डर फोरम की सुरुवात की गई है और यह दो दिवसी मन सिलंका के चुनाओ आयोग और मुक्तु चुनाओं के लिए एसियाई और कंबोडिया यानि ऑप्सन ए और वी दोनों राइट है की यात्रा पर हैं अब कोतादे की आशियान छेत्र के दो प्रमुक देशों के साथ भारत के सामरिक सहयोग को गहरा बनाने कुद्देश से विदेश मंदिर सुस्मा स्वराज ने वियतनाओ और कंबोडिया के चार राजधानी हनोई यहां की करेंसी दोस्तों वह बेट नामी डोंग जूश-द्राइट के राजधानी हनोई और करयंसी डोंग या इसमर कि अनौनर के कल का एंसर कल मैंने कोश्चन पूछा था हाली में एसो चैम का नया महासचीव किसे निउट किया गया है जिसका राइड एंसर था ऑप्सन भी यूके वर्म लगवग सभी लोगों ने राइड एंसर दिया था और एसो चैम के जो वर्तवान प्रेसिडेंट है वो थे संदीप जो दिया है चलिए आप देख लेते हैं आज का सवाल आज का कोश्चन है रक्षा और संथाने विकास संक्ठाने डिया डियो को नए अध्यक शिरूर में किसे निउट किया गया है बहुत इंपोड़न कोश्चन है ये निउट इसलेट अक्सर कोश्चन पूछा आता है यह मैं कल की वीडियो देखिए हुँ तो आपको एंसर पता होगा और प्लीज यह देंसर पता हो तो कमेंट बॉक्स जरूर लिखा करें साथी पूरे डिटेल के साथ लिखेंगे जैसे मैंने डिया डियो के बारे म सारी जानकार्य आपको दी थी यदि आप लिक देंगे दोस्त करके फॉलो जरूर कर लें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ प्लीज कमेंट जरूर करिएगा और लाइक करके जाएगे वीडियो साथी साथ इसे शेयर कर दीजैंगे दोस्तों के साथ और इदिया आप चैनल पर पहली बार बीर करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर बार यदिया मिलते हैं करें बार टोस्तों के साथ औरूर